લોકસભાની ચૂંટણીની જાહેરાત થતાની સાથે સુરત કાપડ બજારના વેપારીઓએ દેશના વડાપ્રધાન નરેન્દ્ર મોદીનો પ્રચાર શરૂ કર્યો છે.
साड़ियों का ऑर्डर है खाली।
તેમને જીતાડવા માટેનું એક લક્ષ્ય તૈયાર કર્યો છે. ત્યારે સુરતના એક કાપડ વેપારી લલિત શર્મા ચૂંટણી આવતાની સાથે દર વર્ષે ગીત લખતા હોય છે. આ વખતે પણ દેશના વડાપ્રધાન માટે ગીત લખ્યું છે. આપણે સીધા વાત કરીએ, શર્માજી, શાના માટે આ ગીત લખવામાં આવ્યું છે?
फिर से मोदी सरकार बने और मोदी जी के प्रमोशन के लिए और मोदी जी के प्रचार के लिए ये गीत लिखा गया है। होली का माहौल है, होली पे जगह जगह यहाँ पे प्रच-, अ, प्रोग्राम होते हैं, वो सब प्रोग्राम में ये गो-, गीत दोहरा जाए। जैसे पिछली बार भी गीत लिखा गया था और इस बार भी गीत लिखा गया है। अब की बार लोकसभा चुनाव है, अच्छा मौका है होली का, तो होली के दरमियान ये गीत लिखा गया है।
कौन सा गीत है? क्योंकि मुझे पता है कपड़ा मार्केट में राजस्थान के व्यापारी ज़्यादा है और राजस्थान का चुनाव था उस टाइम में भी आपने गीत लिखा था, तो इस बार कौन सा गीत लिखा है?
अब की पूरे भारत को लक्ष्य करके मोदी जी के लिए गीत लिखा है और उसके अंदर सबसे बड़ा शब्द जो है वो मैं हूँ मोदी का परिवार, ये शब्द लिखा गया है।
तो गा के भी सुना दीजिए,
मैं हूँ मोदी का परिवार, मैं हूँ मोदी का परिवार, सभी तरफ आवाज आ रही, अब की बार 400 पार, मैं हूँ मोदी का परिवार, मैं हूँ मोदी का परिवार। पहले एक परिवार का चलता था यहाँ राज, हालत खस्ता कर दी देश की, ऐसे थे सब काज। मोदी जी जब से आए कर दिया उनका बंटा धार, मैं हूँ मोदी का परिवार, मैं हूँ मोदी का परिवार। इसके अंदर जो जो मोदी जी ने काम किए हैं उनका भी उल्लेख करते हुए, जैसे कि 3 तलाक का मुद्दा है, 370 का मुद्दा है, वो भी इसके अंदर समावेशित किया है।
दे दीजिए, वो भी गा के सुना दीजिए।
तो जैसे कि मुसलमान महिलाओं के लिए 3 तलाक वाला लाए, 370 लाए, तो जैसे 370 के लिए पूरे भारत को मोदी जी ने नई राह दिखलाई, पूरे भारत को मोदी जी ने नई राह दिखलाई, धारा 370 कश्मीर से हटवाई, कश्मीर भी हो गया अब तो देश से एकाकार, मैं हूँ मोदी का परिवार, मैं हूँ मोदी का परिवार। और तीन जो तीन तलाक का है, तीन तलाक से उत्पीड़ित थी मुसलमान महिलाएं, तीन तलाक से उत्पीड़ित थी मुसलमान महिलाएं, उनके खातिर भी मोदी जी अध्यादेश ले आए। सब खातूनें कर रही मोदी जी की जय जयकार। सब मुसलमान महिलाएं भी इससे बहुत मतलब प्रभावित हुई और मोदी जी की जय जयकार वो भी कर रही है, चाहे वो सामने के बोले नहीं बोले, लेकिन वोट मोदी जी को वो दे रही है। तो सब खातूनें कर रही मोदी जी की जय जयकार, मैं हूँ मोदी का परिवार, मैं हूँ मोदी का परिवार। और जो राम मंदिर का काम हुआ वो एक अनोखा काम था, देश के अंदर वर्षों से प्रतीक्षा कर रहे थे कि धाम अयोध्या जन्मभूमि का था मुद्दा बरसों से, धाम अयोध्या जन्मभूमि का था मुद्दा बरसों से, विराज रहे थे राम लला भी तंबू में अरसों से। आई मोदी की सरकार बन गया मंदिर भव्य अपार, आई मोदी की सरकार बन गया मंदिर भव्य अपार, मैं हूँ मोदी का परिवार, मैं हूँ मोदी का परिवार।
બિલકુલ, સુરતના વેપારીઓએ ખાસ આ ગીત લખ્યું છે, મોદી પરિવાર અબકે બાર ચારસો પાર. સાથે સાથે મોદીના વિકાસના જે મહત્વના મુદ્દા છે એ આ ગીતમાં લેવામાં આવ્યા છે. કેમેરામેન ભરત બ્રહ્મભટ્ટ સાથે કીર્તેશ પટેલ, News18 Gujarati, Surat.